Hello friends, welcome back to Shivani Indian kitchen. आज मैं और एक मज़ेदार सी रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ, जो कि है मटर पनीर की सब्ज़ी। मटर और पनीर का कॉम्बिनेशन तो बहुत ही ज़बरदस्त होता है और इस सब्ज़ी को कई टाइप से भी बनाते हैं, पर मैं आज आपके साथ बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके से शेयर करूँगी। ये सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है, यदि आपने अपने मेहमानों को खिला दिया तो वो यही पूछेंगे इसे किस रेस्टोरेंट से मंगवाया है। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट इस सब्ज़ी को बनाना। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है तीन मीडियम साइज़ की प्याज के रफली स्लाइस और ले लिया है 10 से 12 लहसुन की कलियाँ। दोनों चीज़ों को मिक्सर जार में डाल के इनका एक पेस्ट तैयार करेंगे। यहाँ पर मैं पेस्ट को ज़्यादा फाइन नहीं करूँगी, थोड़ा सा मोटा रखना है। इससे क्या होता है, सब्ज़ी बनने के बाद कहीं कहीं प्याज के छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं वो देखने में भी अच्छे लगते हैं और खाने में भी अच्छे लगते हैं। आप चाहें तो इसे पूरी तरह से स्मूथ कर लें और अलग से प्याज डाल दें थोड़ा सा। फिर यहाँ पर मैं गरम करूँगी दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप इसकी जगह वनस्पति ऑयल को भी यूज़ कर सकते हैं, बट सरसों के तेल से सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा लजीज बनती है। फिर इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच जीरा। जीरा अच्छे से पक गया है। अब डालेंगे एक बड़ा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक और छह से सात हरी मिर्च, जिन्हें बीच से थोड़ा सा चीरा लगा दिया है ताकि ये तेल में जाके फटने ना लगे। ग्रेट किए हुए अदरक और खड़े हरी मिर्च से सब्ज़ी में जो फ्लेवर होता है वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आता है। आप एक बार ज़रूर इस तरह से ट्राई करिएगा। दोनों चीज़ों को एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। फिर हम यहाँ पर प्याज और लहसुन के पेस्ट को ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने फ्लेम को लो कर दिया है क्योंकि प्याज डालते ही तेल के छींटे बहुत तेज़ी से आने लगते हैं। एक दो मिनट बाद फिर से हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए और मसाले तेल रिलीज़ कर दें। तीन से चार मिनट बाद हम देखेंगे ये काफ़ी ड्राई हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। पर हमें यहाँ पर ब्राउनी कलर चाहिए, इसलिए हम एक से दो मिनट के लिए और भूनेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मसाला है वो काफ़ी अच्छी तरीके से भुन गया है। इस स्टेज में हम ऐड करेंगे ड्राई मसालों को। सबसे पहले हम ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर मसालों को एक मिनट के लिए भूनेंगे। फिर यहाँ पर हम ऐड करेंगे तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटरों की प्यूरी। टमाटो प्यूरी को भी हम मसालों में अच्छी तरीके से मिला देंगे। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर और टेक्सचर दोनों चेंज ना हो जाए। तीन से चार मिनट बाद आप देख सकते हैं ये काफ़ी हद तक ड्राई हो गया है और मसालों ने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है। इस स्टेज में हम डालेंगे आधा कप फ्रेश मलाई। आप इसकी जगह क्रीम भी ले सकते हैं। मलाई डालने से सब्ज़ी का जो टेस्ट है, थिकनेस है, वो काफ़ी ज़्यादा लाजवाब होती है। मलाई को भी मसालों के साथ फैट रिलीज़ होने तक भूनेंगे। आप मलाई को स्किप करके इसकी जगह दही भी ले सकते हैं। बस दही बिल्कुल खट्टी नहीं होनी चाहिए। ऐसा करने से सब्ज़ी बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी बनेगी।
तीन से चार मिनट बाद आप देख सकते हैं मलाई भी मसालों के साथ अच्छी तरीके से पक गई है और अपना फैट रिलीज़ कर दिया है। इस स्टेज में हम डालेंगे आधा कप हरी मटर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। यहाँ पर मैं फ्रोजन मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। यदि आप फ्रेश मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको एक से दो मिनट के लिए उबाल लीजिए। इससे क्या होता है, सब्ज़ी बनने के बाद जो मटर का कलर है वो हरा हरा ही बना रहता है। मटर को भी मसालों में अच्छी तरीके से मिला देंगे। फिर यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा पानी। यहाँ पर मैंने ग्राइंडर जार से ही थोड़ा सा पानी ले लिया है ताकि थोड़ा सा भी मसाला वेस्ट ना जाए। फिर इसमें एक गिलास पानी और ऐड कर देंगे। पानी को आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से मिला के यहाँ पर फ्लेम को मैंने हाई कर दिया और हाई फ्लेम में सब्ज़ी में उबाल आने देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्ज़ी में उबाल आ गया है और सब्ज़ी देखने में कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है अभी से। लग रही है ना ग्रेवी बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी। इस स्टेज में डालेंगे हम पनीर को। यहाँ पर मैंने पनीर को 300 ग्राम लिया है और पनीर को अपने अकॉर्डिंग किसी भी शेप में काट के डालिए और पनीर को ग्रेवी में हल्के हाथों से मिक्स करेंगे ताकि पनीर थोड़ा सा भी टूटे फूटे ना। इस स्टेज में सब्ज़ी को हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में ढककर पकाएँगे। तीन चार मिनट हो गए हैं, चलिए सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। सब्ज़ी आपको देखने से ही पता चल रही होगी कितनी ज़्यादा टेस्टी बनी होगी। अब इस स्टेज में हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला। यहाँ पर मैंने घर का बना हुआ फ्रेश गरम मसाला डाला है, इस वजह से आपको इसका कलर थोड़ा सा डार्क लग रहा होगा। फ्रेश मसाले की बात ही कुछ और होती है। चलिए सब्ज़ी में मसाले को भी मिला दें। मसाला डालने के बाद इसे हम एक मिनट के लिए और पकाएँगे। यहाँ पर फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है, सब्ज़ी बन के तैयार है। ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि फ्रेश कोरिएंडर को बिल्कुल भी स्किप ना करें, इससे जो सब्ज़ी का टेस्ट है कई गुना बढ़ जाता है। तो फिर चलिए इस ब्यूटीफुल और टेम्पटिंग रेसिपी की प्लेटिंग करने के लिए। इस सब्ज़ी को आप रोटी, चपाती, नान, पराठा, पूड़ी, राइस किसी के भी साथ सर्व करिए, बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी लगती है। यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। और यदि आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हो तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.